जी हाँ दोस्तों, अब आप दो मिनट के अंदर ही अपने पीएफ अकाउंट से पैसा निकालने के लिए अप्लाई कर सकते हो और यह काम आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। इसके लिए आपको लैपटॉप की कोई भी ज़रूरत नहीं है और अपने पीएफ के पैसों को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो। उसका क्या प्रोसेस है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। आप मेरे बताए हुए प्रोसेस को फॉलो कर लेना, आपका pf claim कभी भी रिजेक्ट नहीं होगा। तो चलो दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए वीडियो को करते तो आप देख सकते हो ये मेंबर ई सेवा का पोर्टल है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वेबसाइट का, आपको वहाँ से इसका लिंक मिल जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको यूएन नंबर डालना है, then उसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे आपको कैप्चा डालना है। ये कैप्चा, अगर ये कैप्चा आपको समझ में नहीं आता तो यहाँ से आप इसको रिफ्रेश भी कर सकते हो, एक रिफ्रेश का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया गया है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको एक साइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन आपको मिलेगा। ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ से आपको इसको साइन इन करना है। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, जो आपका मोबाइल नंबर आधार से लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा। उस वन टाइम पासवर्ड को आपको यहाँ पे डालना है। वन टाइम पासवर्ड को यहाँ पे आपको फिल करना, जो कि आप देख सकते हो OTP will be valid only for five minutes. तो वो ओटीपी सिर्फ पाँच मिनट के लिए वैलिड रहता है। ओटीपी यहाँ पे डालने के लिए आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है, यहाँ पे कैप्चा डालना है और कैप्चा डालने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे सबमिट का, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा सबमिट का, तो उस पर आपको क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका लॉगिन हो जाएगा। पीएफ ऑनलाइन विड्रॉल करने के लिए आपकी केवाईसी का अपडेट होना मैंडेटरी है। विदाउट केवाईसी आप अपना पीएफ का पैसा विड्रॉल नहीं कर पाओगे। तो उसके लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, एक ऑप्शन आपको मिलेगा मैनेज का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे केवाईसी का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हो करंटली एक्टिव केवाईसी, जो अभी करंट में जो केवाईसी आपकी एक्टिव है यहाँ पे आप देख सकते हो, बैंक की केवाईसी है, पैन की केवाईसी है, देन आधार की केवाईसी है। तो पीएफ विड्रॉल करने के लिए बैंक एंड आधार दो केवाईसी मैंडेटरी है। यहाँ से आप इनका स्टेटस भी चेक कर सकते हो, ये स्टेटस आपको दिख जाएगा। स्टेटस में क्या है, अप्रूव्ड है, बैंक भी अप्रूव्ड है, पैन कार्ड भी अप्रूव्ड है और आधार का भी अप्रूव्ड है। अगर आपकी बैंक केवाईसी अप्रूव नहीं है या फिर आधार अप्रूव नहीं है तो केवाईसी करके एम्प्लॉयर से उसको अप्रूव करा सकते हो, या फिर आपको जो बैंक अकाउंट उसमें अपडेट है उसको चेंज करना, तब भी आप बैंक की केवाईसी यहाँ पे कर सकते हो। केवाईसी चेक करने के बाद पीएफ का पैसा विड्रॉल करने के लिए आपको जाना पड़ेगा ऑनलाइन सर्विस में। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऑनलाइन सर्विस, उसके बाद जो फर्स्ट ऑप्शन है क्लेम फॉर्म, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन होकर आपके सामने आएगा, online claim form number thirty one, nineteen, ten C and ten D. उसके बाद आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर वही अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है जिसकी आपने केवाईसी पीएफ में कर रखी है, ठीक है। वो बैंक अकाउंट नंबर डाल के आपको यहाँ से इसको वेरीफाई का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करके बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे I agree yes पे आपको क्लिक कर देना है। एक ऑप्शन मिलेगा येस का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा I want apply for, यहाँ से आपको इसमें से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट क्लेम ऑप्शन, आपको PF advance form number thirty one का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट सर्विस, यहाँ से आपको सर्विस सेलेक्ट कर लेनी है।
अगर आपने एक या एक से अधिक कंपनी में काम किया तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको मल्टीपल कंपनियों के ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसमें से आपको विड्रॉल करना है पैसा वो यहाँ से आपको अपना सेलेक्ट कर लेना है। किस कंपनी से आपको पैसा विड्रॉल करना है तो वो अपना सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पे आपको। उसके बाद पर्पज़ आपको सिलेक्ट कर लेना है, किस पर्पज़ के लिए आपको पैसा की रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, illness, power cut, marriage, higher education, ठीक है। तो बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और किसके ऑप्शन में आप कितना पैसा विड्रॉल कर सकते हो, इसके गाइडलाइंस है पीएफ की, उसका डॉक्यूमेंट आप मैं आपको ऑप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको चेक कर सकते हो। अभी मैं यहाँ पे इलनेस को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अमाउंट डालनी है, आपको कितने अमाउंट की रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे पैसा डालना है। तो मैं अभी यहाँ पे दस हज़ार रुपये की अमाउंट डाल देता हूँ। देन उसके बाद आपको यहाँ पे एम्प्लॉय एड्रेस, आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डालना है, लोकलिटी, स्ट्रीट, ठीक है, किस स्टेट से आप आते हो वो स्टेट यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना, देन एरिया, सिटी, देन यहाँ पे आपको मिलेगा पिन कोड, जो आपके एरिया का पिन कोड है। तो आप अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पे एड्रेस डाल सकते हो, जो एड्रेस आपके आधार कार्ड में है वो एड्रेस यहाँ पे आप डाल सकते हो, ठीक है। तो अभी मैं इसमें एड्रेस डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे अपलोड चेक या पासबुक, आपको यहाँ पे चेक या पासबुक अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। आप देख सकते हो चूज फाइल, देन यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको व्यू का ऑप्शन। यहाँ पे आप इसको सिलेक्ट करके आपको अपना एक यहाँ पे चेक अपलोड करना है, कैंसिल चेक, यहाँ से आपको चूज फाइल करके जो भी आपने डेस्कटॉप पे जहाँ पे भी अपने आपने सेव करके रखी हुई है कैंसिल चेक, यहाँ से उसको सिलेक्ट करके अपलोड कर सकते हो, ठीक है। अपलोड करने के बाद में देन यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको व्यू का, जो आपने अपलोड किया है उसको यहाँ से आप व्यू करके चेक कर सकते हो कि जो चेक आपने अपलोड किया है वो क्या अच्छे से दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो व्यू का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। लेकिन आपको चेक अपलोड करते टाइम पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आप देख सकते हो यहाँ पे only JPG file of minimum ten K B and maximum five hundred size is supported. तो यहाँ पे ये सिर्फ जेपीजी फॉर्मेट में ही आपको चेक अपलोड करना है और उसका जो साइज है मिनिमम हंड्रेड के बी होना चाहिए और जो मैक्सिमम है फाइव हंड्रेड के बी होना चाहिए, ठीक है। कम से कम सौ के बी का साइज होना चाहिए उस फाइल का और जो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सौ के बी होना चाहिए। अगर पाँच सौ के बी से ज़्यादा होगा तब भी वो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा, अगर सौ के बी से कम होगा तब भी वो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। और ये सिर्फ जेपीजी फॉर्मेट को ही एक्सेप्ट करता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो बहुत सारे भाइयों को ये ऑप्शन देखने को नहीं भी मिलता है, जब आप अप्लाई करने के लिए जाओगे तो ये ऑप्शन वहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा और बहुत सारे भाइयों को ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है जहाँ पे आपको अपना चेक अपलोड करना होता है, ठीक है। तो इसमें आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपको चेक अपलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलता है अप्लाई करते टाइम पर तब भी कोई इशू नहीं है, ठीक है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हो और आपका पीएफ का पैसा विड्रॉल हो जाएगा। अगर आपको ऑप्शन मिलता है तो आप वहाँ पर जाकर अपना चेक अपलोड कर सकते हो, उसका प्रोसेस मैंने बता दिया है कैसे अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे डिस्क्लेमर मिल जाएगा, इस चेक बॉक्स पे आपको टिक करना है। टिक करने के बाद आप देख सकते हो गेट आधार ओटीपी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको, इस पर आपको क्लिक करना है गेट आधार ओटीपी पे। उसके बाद आप देख सकते हो success OTP sent on mobile number registered with Aadhaar, जो मोबाइल नंबर आपका आधार के साथ में लिंक था उस पर ओटीपी भेज दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे ओटीपी डालना है, ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा इंटर ओटीपी, यहाँ पे आपको ओटीपी डालना है। देन उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा validate OTP and submit claim form, ठीक है। लास्ट में आपको ऑप्शन मिलेगा validate OTP and submit the claim form. तो ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे इसको सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट होने के बाद में जो आपकी रिक्वेस्ट है वो पीएफ ऑफिस को चली जाएगी pf withdrawal की, और इसको सात से दस दिन का टाइम लगता है पैसे को आपके अकाउंट में आने के लिए। तो सात से दस दिन के अंदर आपका पीएफ का पैसा आ जाएगा अगर आप जस्ट जो प्रोसेस मैंने बताया वो आप फॉलो करते हो तो। अगर आपको कोई भी डाउट हो pf withdrawal करते टाइम पे या फिर कोई भी इशू आ रहा हो या फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो रहा हो पीएफ डिपार्टमेंट से, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हो, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करूँगा और आपकी पूरी कोशिश करूँगा आपकी हेल्प करने की।
तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।